नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, दुनिया रहस्यमयी जड़ी बूटियों से भरा हुआ है, बस हमें खोजते रहना है। और दोस्तों, इसी तरीके से खोज जारी रहेगा और खोज खोज कर एक एक जड़ी बूटी ढूंढ ढूंढ कर हम आपको दिखाते रहेंगे और उसके फ़ायदे के बारे में आपको बताते रहेंगे। तो दोस्तों, देख लीजिए, आज मैं आप लोगों के सामने गुलमोहर का फूल लेकर आया हूँ। और दोस्तों, आज गुलमोहर के फूल के फ़ायदे के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि यह फूल कितने फ़ायदेमंद हैं। ऐसे तो दोस्तों, गुलमोहर का पौधा वृक्ष करीबन 40 से 50 फुट तक ऊंचा पाया जाता है और यह सड़क के किनारे या फिर जंगलों के बीच में लगाया जाता है। यह बहुत ही खूबसूरत पौधा होता है, इसलिए इसे गार्डन वार्डन में भी लगाया जाता है शो के लिए, खूबसूरती के लिए। लेकिन दोस्तों, जितना ही खूबसूरत यह पौधा वृक्ष है, पेड़ है, उतना ही खूबसूरत, उतना ही फायदेमंद इसके अंदर आयुर्वेदिक गुण भी भरे हुए हैं। तो दोस्तों, आज मैं इसके एक एक गुणों के बारे में आपको बताऊं, ध्यानपूर्वक सुनिएगा। उससे पहले जरा आप इसके वृक्ष को देख लीजिए। दोस्तों, पूरा वृक्ष इस समय फूलों से सजा हुआ है, लदा हुआ है और इसके फली करीबन दो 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 तीन तीन फुट के एक एक फली है, चपटे चपटे काले काले, जो कि इस समय वृक्ष में ही लगे हुए दिखाई दे रहे हैं। देख लीजिए, पहचान लीजिए। दोस्तों, उन फलियों के अंदर बीज होता है, बीज करीबन कैप्सूल के बराबर होता है, एक एक इंच का। उसी बीज से दूसरा पौधा उत्पन्न होता है। दोस्तों, यह है उसका वृक्ष का तना, जो कि काफी मोटा वृक्ष होने की वजह से इसका मोटे मोटे तना भी है। और ये है नीचे सड़क पे लगा हुआ जड़। तो दोस्तों, आओ चलो अब इसके फायदे के बारे में हम बात करें कि यह हमारे लिए कितना फायदेमंद है। तो दोस्तों, सबसे पहला फायदा है कि यह भूख को मिटाता है। अगर आप बहुत भूखे हैं, आपके पास खाने के लिए कुछ भी नहीं है, तो ये जो सफ़ेद सफ़ेद गुलमोहर का फूल दिख रहा है चितकबरा, इस फूल के मतलब आठ दस आठ दस फूल खा लीजिए, आपका भूख जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाए, भूख नहीं लगेगा। या सफ़ेद सफ़ेद चितकबरा दिखने वाला फूल गुलमोहर का या भूख को शांत करता है, भूख को मिटाता है। दोस्तों, यह भस्मासुर बीमारी का एक नायाब औषध है, दवा है। अब चलो दोस्तों, इसके लाल फूल की तरफ चलते हैं। दोस्तों, यह लाल फूल खून को साफ करता है, खून के अंदर विषैले पदार्थ को निकाल कर बाहर करता है। ज़्यादा नहीं, अगर 20 एम एल तक इसके लाल फूल को रस पिया जाए तो खून बिल्कुल शुद्ध साफ हो जाता है। दोस्तों, अगर किसी पैर के तालू में जलन होता है तो इसके फूलों के पराग लेकर करीबन 50 ग्राम तक मेहंदी के पत्ता के रस में पीस कर उसका लेप पैरों के पैरों के तालू में करने से पैरों की जलन ठीक होता है, शांत होता है। दोस्तों, यह कैल्शियम को पूरा करता है और खून की कमी को पूरा करता है। दोस्तों, ये सब फूलों के कली हैं।
दोस्तों, ये कली जो दिख रहे हैं, ये गुलमोहर की कली है। इस कली को तोड़कर पपीता के दूध के साथ पीसकर इसका पेस्ट बनाकर मासे वाले बवासीर के मासे पर लगाने से बवासीर के मासा झड़कर गिर जाता है। दोस्तों, इस गुलमोहर को अलग अलग भाषाओं में अलग अलग नामों से भी जाना जाता है। कोई कोई इसे कृष्ण चूड़ा कहते हैं, कोई राधा चूड़ा कहता है, कोई गुलमोहर कहता है, कोई गुलमोहरी कहता है। इस तरह से अलग अलग भाषाओं में इसे अलग अलग नामों से जाना जाता है। आप इसे किस नाम से जानते हैं, हमें ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, अगर किसी को दस्त हो रहा है और दस्त ठीक नहीं हो रहा है तो उस दस्त को रोकने के लिए जो तना है, इस इस तने के जो छाल है करीबन, इस था, इस छाल को पीसकर एक चम्मच रस निकाल कर जिनको दस्त है उनको पिला दिया जाए तो दस्त रोग बिल्कुल शांत हो जाता है। दोस्तों, इस दुनिया में बीमारी कम है और दवाई ज़्यादा है, पेड़ पौधा ज़्यादा है। अगर किसी स्त्री को लिकोरिया है तो ये गुलमोहर के फूल को सुखाकर पाउडर बनाकर रख लीजिए। सुबह शाम एक एक चम्मच ठंडा पानी के साथ पिलाइए, लिकोरिया सफ़ेद पानी की शिकायत बिल्कुल ठीक हो जाएगा। दोस्तों, इस फूल का चूरन बनाकर रख लीजिए, बवासीर रोगियों के लिए भी काफ़ी फायदेमंद है, एक एक चम्मच इस्तेमाल करना है। और दोस्तों, इसके तना का भी छल छाल निकाल कर, दोस्तों इसके तना की छाल निकाल कर उसे भी पीस कर पाउडर बनाकर अगर रख लेते हो तो तीन ग्राम सुबह, तीन ग्राम शाम को पानी में पीने से बवासीर रोग ठीक होता है। दोनों प्रकार के बवासीर फायदेमंद है, खूनी हो या बादी हो। दोस्तों, किसी के हाथ पैर के अंगू, अंगूठे में जो नाखून होता है, वो नाखून अगर सड़ने लगे और नाखून सड़कर झड़ने लगे तो उस झड़ते हुए सड़ते हुए नाखून के लिए भी ये बहुत फायदेमंद है। दोस्तों, ये जो पत्ता दिख, जो ये फूल दिख रहा है सफ़ेद सफ़ेद, करीबन इस तरह से पंद्रह बीस फूल लेकर सुबह शाम और दोपहर तीन टाइम चबाइए, नाखून की बीमारी बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएगा। दोस्तों, ये सफ़ेद चितकबरा फूल के सेवन से आंखों की रोशनी बढ़ता है, क्योंकि अंदर, इसके अंदर बहुत सारे विटामिन तत्व पाए जाते हैं। दोस्तों, अगर उल्टी जैसा लगता है, ओमेट जैसा लगता है, तो मात्र ये सफ़ेद चितकबरा फूल को चबाते ही उल्टी का आना बंद हो जाएगा। इतना तेज फायदा करता है यह गुलमोहर का फूल। लेकिन ये जो सफ़ेद वाला दिख रहा है, चमकता हुआ सफ़ेद और लाल चितकबरा। तो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण जानकारी हम यही समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.